जिन्दगी क्या है ये जिन्दगी जिन्दगी एक खेल इसे खेल जिन्दगी एक गाना है इसे काव जिन्दगी बस एक मेरी मा ही थी जिसे मुझे में एक स्टार नज़ता मुझे आज भी याद है, सेकेंड स्टैंडर्ड का मेरा स्पूल प्ले, जिसमें एक पेड़ बना था, कोई लाइन भी नहीं दी थी मुझे बुलने के, मेरी मॉम को मेरा परफॉर्मेंस सबसर चलता, इन फैक्ट मेरी मॉम को में दुनिया का सबसे गुड़ लुखिंग पर चलता, मुझे मेरे अंदर कभी कुछ ऐसा नजर नहीं है, लेकिन पिर जब मॉम हम सबको छोड़कर हमेशा के लिए चली लूँ, तो फिर मैने आपको उनकी नजरों से देखना शुचा, और तीरे दीरे उनकी हर उमीद मेरा भरुसा हमें, इस छोटे से डबबे पर जब मैं बड़े-बड़े स्टार्स को देखना, तो मैं अपने आप से एक ही सवाल करता, इन सब में ऐसा क्या है यार जो मेरे अंदर है। तो कि बस, मैं यहां आ गया थे। यह सोचकर कि इस स्क्रीन को सिर्फ मेरे ही चेहरे की तलाश है। लेकिन यहांने के बाद, धड़ा। पता चला जितनी आक्टिंग टीवी पर होती है, उससे कई ज़्यादा आक्टिंग टीवी के पीछे होती है बस। मैं जहां भी जाता मुझे मेरे जैसे 300 और दिखाई जो। जिनके माबापने उनके लिए भी कुछ ऐसे ही सपने लेके हो। मैं फोन करता, वाट्साप करता, मैसेज़स करता, लेकिन मेरे मैसेज़स को सीन करके भी कोई रिप्लाइ नहीं है। उनसे मिननत ये करता, सर मुझे काम दीजिये, मैंने काम सीखा है, मुझे काम दीजिये। लेकिन बदले में, मुझे एक ही रिप्लाइ मिनता, विल कॉल यू विल सी लिकिन नहीं मुझे लडाएं लड़ी मुझे इस सफर में जीतना नहीं किसी और के लिए नहीं, जस्ट पो मैं सब्सक्राइब अना गुट